Hello my lovely students, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Learning Concepts in Mechanical Engineering with Shamim Ansari. Hope आप सभी फिट एंड फाइन होंगे एंड एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन भी काफ़ी अच्छे से कर रहे होंगे। स्टूडेंट्स, आज के सेशन में हम एक न्यूमेरिकल सॉल्व कर रहे हैं। ये न्यूमेरिकल नवंबर 2018 और दिसंबर 2020 में आया हुआ है। न्यूमेरिकल काफ़ी आसान है, फार्मूला बेस्ड न्यूमेरिकल है। अगर आप गिवन डेटा लिख पा रहे हैं और आपको फार्मूला याद है तो ईजिली इस न्यूमेरिकल को आप सॉल्व कर पाएंगे। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टूडेंट्स, मैं क्वेश्चन को रीड कर रहा हूं ताकि हम गिवन लिख पाएँ। क्या बोल रहा है क्वेश्चन में देखिए, A steam turbine operates under steady flow conditions. It receives 7200 kg per hour of steam from the boiler. The steam enters the turbine at enthalpy of 2800 kilojoule per kg, a velocity of 4000 meter per, per minute and an elevation of 4 meter. The steam leaves the turbine at enthalpy of 2000 kilojoule per kg, a velocity, a velocity of 8000 meter per minute and an elevation of 1 meter. Due to radiation, heat losses from the turbine to the surroundings amount to 1580 kilojoule per hour. Calculate the output of the turbine. ये क्वेश्चन रीड कर लिया, अब हम गिवन लिखेंगे। क्या बोल रहा है बच्चों, एक स्टीम टरबाइन है, ठीक है, जो ऑपरेट हो रहा है स्टेडी फ्लो कंडीशन पे। अब वो जो टरबाइन है वो रिसीव कर रहा है बहत्तर सौ के जी per hour of steam. Okay, तो बच्चों ये क्या दिया है हमको, ये हमको मास दी है, स्टीम, स्टीम का मास दिया है, ठीक है। टरबाइन में इतनी, अ, इतनी स्टीम टरबाइन में एंटर हो रही है, तो मास लिख लिया हमने सात हज़ार दो सौ के जी पर आवर, राइट। स्टूडेंट, इसको हम चेंज करेंगे के जी पर सेकंड में। ओके, तो हम जानते हैं कि एक घंटे में छत्तीस सौ सेकंड होते हैं, तो सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड को हमने क्या करा, थर्टी सिक्स हंड्रेड से डिवाइड कर दिया। कैलकुलेटर से इसको सॉल्व करा तो आया टू के जी पर सेकंड, राइट। अब क्या बोल रहा है बच्चों, the steam enters the turbine at enthalpy of twenty eight hundred kilojoule per K G. अब वो जो स्टीम आ रही है टरबाइन के अंदर <clears throat> उसकी एंथैल्पी दी गई है आपको, राइट। तो बच्चों हम कर क्या रहे हैं कि जो, अ, एंट-, एंटरिंग हो रहा है उसको, उसको हम लोकेशन वन से डिनोट कर रहे हैं। तो इसलिए क्या होगा, एंथैल्पी जो टरबाइन की है, जो, अ, स्टीम एंटर हो रही है टरबाइन में, उसकी जो एंथैल्पी दी है आपको, उसको हमने एच वन से डिनोट किया है, twenty eight hundred kilojoule per K G.
वैसे ही वेलोसिटी जो है हमको कितनी दी है, 4000 मीटर पर मिनट, तो वी वन हो जाएगा ये, राइट। अब मीटर पर मिनट में दिया हमको, इसको हमें चेंज करना है मीटर पर सेकंड में। ध्यान रखिएगा एक मिनट में 60 सेकंड होते हैं, इसलिए 4000 को हमने डिवाइड कर दिया 60 से, कितना है बच्चों, 66.67 metre per second. Okay, and an elevation of 4 metre. <clears throat> और डेटम से क्या है, 4 मीटर की हाइट पे वो हमारा टर्बाइन रखा गया है, 4 मीटर लिख लिया हमने। अब नेक्स्ट क्या है, the steam leaves the turbine. अब टर्बाइन से स्टीम बाहर निकल रही है, तो क्या बच्चों लोकेशन 2 हो गई हमारी। ओके, तो जब बाहर निकल रही है तो उस टाइम की एंथैल्पी कितनी दी है हमको, 2000 किलोजूल पर केजी। तो इसको हम डिनोट करेंगे एच टू से, 2000 किलोजूल पर केजी। साथ में उस स्टीम की दी वेलोसिटी 8000 मीटर पर मिनट। ओके, दोबारा इसको हम चेंज करेंगे मीटर पर सेकंड में, 8000 मीटर पर मिनट, एक मिनट में 60 सेकंड होते हैं, इसलिए डिवाइड कर दिया 60 से, कितना आया one double three point three three metre per second, right. और डेटम से उसकी हाइट दी गई 1 मीटर, तो जेड टू कितना हुआ है हमारा, 1 मीटर हो गया। अब क्या बोल रहा है इसके अंदर यहाँ पर, due to radiation heat losses from the turbine to the surroundings amount to 1580 kilojoule per hour. अब ये क्या बोल रहा है कि रेडिएशन की वजह से क्या हो रहा है बच्चों, हीट लॉस हो रही है टर्बाइन से सराउंडिंग की ओर, तो कितनी हो रही है, 1580 किलोजूल पर आवर। अब बच्चों है क्या, ये हीट क्या हो रही है हमारी, लॉस हो रही है, तो इसको हम लेंगे नेगेटिव में, इसलिए देखिए आप देख पा रहे होंगे Q one two two is equal to क्या है, minus one thousand five hundred eighty kilojoule per hour, right. इसको हम चेंज करेंगे कैसे बच्चों, सेकंड में, इसलिए एक घंटे में 3600 सेकंड होते हैं, हमने डिवाइड कर दिया इसको, तो कितना आया बच्चों, 0.44 के जी पर सेकंड। <clears throat> स्टूडेंट्स यहाँ एक चीज़ मैं शेयर करना चाहूँगा आपसे कि जिस टाइम ये क्वेश्चन आया था तो एक बच्चे से गलती क्या हुई थी, उसने यहाँ देखिए के जी पर आर था, यहाँ डिवाइड कर दिया 3600 से, ओके सही था। आगे जहाँ मिनट था ना वहाँ भी उसने 3600 से डिवाइड, डिवाइड कर दिया था। जब पेपर डिस्कस किया उसने तो बाद में उसको गलती का एहसास हुआ। तो इसका आप लोग ध्यान रखें, एक घंटे में, एक घंटे में 3600 सेकंड होते हैं, एक मिनट में 60 सेकंड होते हैं। ये बहुत नॉर्मल सी बात है, लेकिन हम जल्दबाजी में गलती कर जाते हैं, राइट। तो हमने गिवन डेटा लिख लिया। अब क्या बोल रहा है बच्चों यहाँ पर, calculate the output of the turbine. अब टर्बाइन से कितना आउटपुट मिल रहा है हमको वो निकालना है, ठीक है। तो सिंपल बच्चों ये क्या है हमारा Steady Flow Energy Equation के ऊपर न्यूमेरिकल आया है, ठीक है।
अब हम जानते हैं Steady Flow Energy Equation जो होती है टर्बाइन की, उसका फॉर्मूला ये होता है। सिंपल सा फॉर्मूला, सेम फॉर्मूला सभी के लिए हम यूज़ करते हैं, ठीक है। फॉर्मूला क्या बच्चों, एम ब्रैकेट के अंदर H one plus V one square by two plus G Z one plus Q one two two is equals to M bracket के अंदर H two plus V two square by two plus G Z two plus W one two two. Okay, अब हम, अब हम क्या करने जा रहे हैं, डब्ल्यू वन टू टू को हम इक्वल टू किस तरफ लेके जा रहे हैं। ओके, तो इस होल टर्म को हम इक्वल टू किस तरफ लेके आ रहे हैं, <clears throat> कर दिया हमने। तो नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा बच्चों, क्यू वन टू टू तो यहीं रहेगा, ये डब्ल्यू वन टू टू उस तरफ आएगा तो माइनस में आ जाएगा। ओके, ये टर्म वैसे की वैसे रही, M H two plus V two square by two plus G Z two, ये टर्म जो थी इस तरफ आएगी इक्वल टू के तो माइनस में आ जाएगी। देखिए M H one plus V one square by two plus G Z one, ठीक। नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, ये टर्म तो वैसे की वैसे रहेगी, Q one two two minus W one two two is equal to, देखिए एम दोनों, दोनों में है, कॉमन भरा गया। अब हमने साथ में क्या करा, एंथैल्पी वाले टर्म साथ लिख लिए, काइनेटिक एनर्जी वाले टर्म साथ में लिख लिए और पोटेंशियल एनर्जी वाले टर्म हमने साथ में लिख लिए। तो H two minus H one हो गया, plus V two square by two minus V one square by two साथ में लिख लिया हमने, plus G Z two minus G Z one साथ लिख लिया, और जी दोनों में कॉमन था तो बाहर निकाल लिया हमने। <clears throat> I hope यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होगी। अब नेक्स्ट क्या कर रहे हैं हम बच्चों, अब हम क्या करने जा रहे हैं, वैल्यूज पुट करने जा रहे हैं। क्या करने जा रहे हैं बच्चों, वैल्यूज पुट करते, करने जा रहे हैं। अब क्यू वन टू टू की वैल्यू कितनी आई थी हमारी, ये आई थी minus zero point four four रख दिया हमने। आउटपुट हमें टर्बाइन से क्या वर्क मिलता है वो हमें निकालना है आउटपुट, तो उसको एज it is लिख दिया हमने। मास कितना दिया बच्चों, मास दिया है हमको टू, तो टू रख दिया हमने। ओके, एच टू की वैल्यू कितनी दी है बच्चों, ये दिया है टू थाउजेंड, टू थाउजेंड रख दिया हमने। माइनस एच वन कितना दिया बच्चों, एच वन दिया है मुझको ट्वेंटी एट हंड्रेड रख दिया मैंने, प्लस <clears throat> we to का स्क्वायर, we to कितना दिया बच्चों, देखिए ये दिया है हमको one double three point three three रख दिया मैंने, उसका स्क्वायर था स्क्वायर लगा दिया। माइनस वी वन का स्क्वायर कितना दिया है बच्चों, ये दिया sixty six point six seven का स्क्वायर डिवाइड में टू, मल्टीप्लाई डिवाइड में करेंगे थाउजेंड से। क्यों करेंगे, देखिए यहाँ पर जो मैंने एंथैल्पी ली है उसकी यूनिट क्या बच्चों, किलो जूल, किलो जूल। तो यहाँ पर भी क्या करेंगे हम, किलो, अ, काइनेटिक एनर्जी जो हमारी जूल में आ रही है उसको हम किलो जूल में चेंज करेंगे। ओके, उसको क्या करेंगे हम थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे, वेरी सिंपल। प्लस जी की वैल्यू हम जानते हैं कितनी होती है, nine point eight one. Z two की वैल्यू कितनी दी है हमको बच्चों, वन, वन रख दिया। माइनस जेड वन की वैल्यू कितनी दी है बच्चों, फोर, फोर रख दिया। डिवाइड बाई थाउजेंड वही, इसको हम भी, इसको भी हम किलो जूल में कन्वर्ट कर रहे हैं। <clears throat> अब जब इन सारी वैल्यूज़ को मैं कैलकुलेटर की हेल्प से सॉल्व करता हूँ तो हम इस रिलेशन पे पहुँच जाते हैं। ओके, अब इसको मैंने जब सॉल्व करा तो कितना आया, minus one five eight six point seven two. अगले स्टेप में क्या कर रहे हैं हम, इस माइनस वाले टर्म को इक्वल टू सब भेज रहे हैं तो प्लस में होगा। इसको सॉल्व करेंगे बच्चों कितना आएगा, इतना आएगा। ठीक है, अभी हम देख रहे हैं क्लियरली दोनों साइड क्या बच्चों माइनस माइनस का साइन है तो हो गया, हो जाएगा कैंसिल। तो कितनी वैल्यू आई बच्चों हमारी, one five eight six point two kilo joule per second. Okay, और हम जानते हैं जूल पर सेकेंड क्या होता है बच्चों, वॉट होता है। तो आउटपुट क्या हुआ हमारा, W one two two one five eight six point two eight kilo watt. I hope ये न्यूमेरिकल आपने समझा होगा। स्टूडेंट्स, नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अगले न्यूमेरिकल को। Thank you for watching this session.